सभी भगवत प्रेमियों को राधे राधे, जय श्री राधे। भगवत प्रेमियों, मैं आपको इस वीडियो में महात्मा सूरदास जी की कथा सुनाने जा रहा हूँ। आप हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहें। तो महात्मा सूरदास जी की कथा क्या है? सूरदास जी का जन्म सम्मत 1535 में दिल्ली के समीप सीही नामक ग्राम में हुआ। कुछ आधुनिक विद्वान उनका जन्म 1540 में मानते हैं। वे जन्मांध पैदा हुए थे, मतलब अंधे, जन्म से ही अंधे पैदा हुए थे। इससे उनके निर्धन ब्राह्मण माता पिता को बड़ी चिंता हुई। जब वह छः वर्ष के थे तब इनके पिता को स्वर्णदान में दो मोहरें मिली। बारह वर्ष की आयु में सूरदास जी ने घर छोड़ दिया, एक गांव में रहने लगे। एक वहां के जमींदार की गाय चोरी चली गई तो इन्होंने जमींदार को अपनी शकुन विद्या से बता दिया। तब लोग इन्हें सूर स्वामी कहने लगे। गांववासी इनसे बहुत प्रभावित हुए और इनको भोजन देने लगे। उसके बाद यह मथुरा चले गए और वहाँ विश्राम घाट पर रहकर भगवत भागवत पारायण करते रहे। वहाँ उन पर स्वामी उद्धवाचार्य जी की भक्ति का काफ़ी प्रभाव पड़ा। इसके अनंतर वे स्वामी बल्लभाचार्य जी के शिष्य हो गए और गऊ घाट रौनकता में रहने लगे। यह विष्णु स्वामी संप्रदाय में थे। इस कारण इनकी रुचि भगवान के बाल चरित्र में तो थी, किंतु श्रृंगार निष्ठा और सखा भाव में पर भी इनको अधिक प्रेम था। यह सदा भगवान के गुणगान में ही लगे रहते थे। सितार और वीणा पर अपने ही बनाए हुए पद ऐसी मनोहरता से गाते थे कि सुनने वाले मुग्ध हो जाते थे। सूरदास जी ने सवा लाख पद बनाने की प्रतिज्ञा की थी, किंतु बीच में ही देवयोग से आपका परलोक वास हो गया और आप केवल पिचहत्तर हजार पदों की रचना कर सके। तदंतर स्वयं श्री कृष्ण भगवान के भक्त की प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए सूरदास जी के नाम से ही शेष पद बनाकर पूरे सवा लाख कर दिए। सूरदास जी के पद इकट्ठे कहीं नहीं मिलते थे। इस कारण अकबर बादशाह ने यह घोषणा कर दी कि जो कोई सूरदास का एक पद लावेगा उसे एक मोहर इनाम में मिलेगी। मोहर के लोभ में सूरदास जी के नाम से लोग नई नई रचना करने लगे करने लगे। इस प्रकार कोई दो लाख पद इकट्ठे हो गए। अकबर बादशाह पर असली और नकली पदों की परीक्षा के लिए एक तराजू रख छोड़ी तराजू रख छोड़ी थी, उसके तोलता था। जो पद असली होता था वह बिल्कुल बराबर बैठता था, लेकिन जो पद नकली होता था उसका पलड़ा कुछ ऊंचा नीचा अवश्य हो जाता था। कोई कोई यह भी कहते हैं कि सब पद इकट्ठे होने पर अकबर ने अग्नि में डाल दिए थे, वह तो अग्नि में स्वाहा हो गए, लेकिन असली पद ज्यों के त्यों रहे। इसमें जो सत्य है वह ठीक है, किंतु आजकल केवल पाँच हजार पद ही मिलते हैं। इनके बनाए हुए सूर सागर नामक के ग्रंथ में भगवान की बाल लीलाओं का चित्र तथा अंकित है। बाल लीलाओं का चित्र जैसा अंकित है वैसा आज तक किसी ग्रंथ में नहीं मिलता। सूरदास जी भगवान के परम भक्त होते हुए भी अपने को एक तुच्छ और पापी समझते थे, जैसा कि उन्होंने अपने पद में कहा भी है। मोह सम कौन कुटिल खलकामी, जिन तन दिया जाता ही बिसारियो ऐसो नमक हरामी। भर भर उदर विषय को धावो जैसे सूकर ग्रामी। हरजन छाण हरि विमुखन की निषदन करत गुलामी। पापी कौन बड़ो है मोसो सब पत तन में नामी। सूर पतित को ठोर कहाँ है सुनिए श्रीपत स्वामी। सूरदास जी की कविता का एक एक पद मन को अपनी तरफ आकर्षित करता है। इनके एक एक पद से भगवत प्रेम टपका ही पड़ता है। ऐसे भगवत प्रेम में छलकती हुई सूरदास जी की कविता जो प्रेमी रसक जन आनंद लूटते हैं वे ही धन्य हैं। इनकी मृत्यु संवत 1640 में पारसौली ग्राम में गुसाई श्री विट्ठलनाथ जी के सामने हुई थी। शरीर छोड़ने छोड़ते समय सूरदास जी ने प्रेम से गदगद कंठ से यह पद गाया था। खंजन नैन रूप रस माते, अत से चार चपल अनयारे, पल पिंजरान समाते, चल चल जात निकट श्रवणे के, उलट ताटक फदाते। सूरदास अंजन गुण अटके, नतरु अवई उड़ जाते। भगवत प्रेमियों, ये सूरदास जी की कथा है, कहानी है। अगर आपको हमारी कथा अच्छी लगी हो तो ज़रूर इसको वीडियो को शेयर करें, अपने परिवारजनों को, अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। राधे राधे, जय श्री राधे।